पस्चिम बंगाल के कॉलकाता में डॉक्टर का रेप और मडर इस खवर ने टीवी स्क्रीन पर दबदबा बनाया हुआ है ये मामला शांत भी नहीं हुआ था कि अब मुंबाई के थाने में चार साल की दो मासूम बच्चियों के साथ छेड़ खानी की गई अब पूरे शहर में बवाल मच रहा है इस केस ने फीमेल सेफटी पर एक बार फिर से क्वेश्चन मार्क लगा दिया है दरसल ये मामला थाने जिले के बदला पुरका है ये घटना 14 अगस्त की है बात फैलते ही स्कूल को पांच दिनों के लिए बंद कर दिया गया था पीडत बच्ची के परिवार का आरोप है कि स्कूल ने F.I.R. दर्ज कराने में मदद नहीं की जिसकी वज़े से F.I.R. दर्ज होने में समय लगा इस मामले के बाद स्कूल प्रश्वासन ने स्कूल की प्रिंसिपल, टीचर और लेडी अटेंडेंट को सस्पेंड कर दिया है पुलिस ने बताया कि जिस जगा ये घटना हुई वहां CCTV कामरा नहीं था पुलिस ने बच्चियों के साथ छेड़ चाड़ करने वाले स्कूल के स्वीपर को गिरफतार कर लिया है आरूपी का नाम अक्षे शिंदे है, बता दे अक्षे को थर्ड पार्टी कंपनी के जरिये स्कूल में सफाई कर्मी के तौर पर रखा गया था आरूपी ने गर्ल्स वाश्रूम में बच्चियों के साथ गिनोनी हरकत की है फिलहाल गुसाई पेरेंट्स और आम लोगों ने पूरे शेहर में जबरदस्त प्रदर्शन किया बवाल इतना बड़ा है कि लोगों ने स्कूल में तोड़ फोर करती और रेलवे ट्राक को जाम कर दिया बता दे इसके बाद पुलिस ने लोगों को हिरासत में भी लिया है FIR में देरी की वज़ा पुलिस भी है आरोप है कि पुलिस ने मामले को दबाने की कोशिश की पर जैसे जैसे मामले ने तूल पकड़ा आरोपी को गिरफतार कर लिया गया हम आपको ये भी ज़ानकारी दे देते हैं कि बदलापूर रेलवे स्टेशन पर चल रहे विरोध प्रदर्शन की वज़े से यूपी और बिहार से आने वाली कई ट्रेनों को अलग-अलग जगाहों पर रोका गया है इससे यात्रियों को भी काफी परिशानी हो रही है ऐसे में पुलिस ने भीड पर काबू पाने के लिए हवाई फाइरिंग भी की है बदलापूर में प्रदर्शन लगतार बढ़ रहा है स्कूल के बहर भारी संख्या में पुलिस बल तैनात है इस मामले की जाच के लिए SIT के टीम बनाई गई है देश में आज भी बंगाल में हुई घटना की आग जल रही है देश भर में मेडिकल स्टाफ वुमें सेफटी की मांग कर रही है इस बीच थाने से आई इस खबर से लोगों का गुस्सा और बढ़ गया है सवाल है कि देश की बेटियां आखिर कब महफूज हो पाएंगी लोकल 18 के लिए मुंबाई से विश्वजीत सिंग की रिपोर्ट